कि दिए सेमें और लेट वर्ड की तरफ से आप बहुत स्वागत है यहां आज हम लोगों ने एजी सुचा कि एक अनौपचारिक तरह की परी चर्चा रखी जाए और ऐसे मुद्दे पर जो इस समय हमेशा से बहुत चर्चित तो रहा है जो अलग भी रहा है लेकिन इस समय बहुत ही ज्यादा ज्वलंग और प्रासंगीत बन गया है और हमको बड़ी खुशी हुई हमने जब यह पुस्तक देखा कि लेट वर्ड ज्यादा तर अन्रेजी में पुस्तक चापता है लेकिन इसके पहले तीस्ता सेतरवाग की पुस्तक उन्होंने हिंदी में चापी और अन्रेजी में चापी और यह सुनके आपको खुशी होगी के शाय जितनी फ जल्दी नहीं पुछी है जितनी जल्दी पुछ थी कोई आड़ी की पुस्तक भी नहीं हिंदी है इसके पीछे बहुत-बहुत कारण है के लोगों के अंदर जग्यासा भी है लोगों को वो सामक् जिसको वो खोज रहे हैं, जहां तक मुझे मालू है, मंडलायो जो है, हिंदी में शायद सिर्फ संसत द्वारा चापा गया, पूरा, और वो इतनी मोटी किताब है, न्यूस प्रिंट में उसको पढ़ना भी बहुत मुश्किल है, लेकिन Leftward ने इस किताब को छापा, तो हम लोगों ने सोचा कि T.S.M.M. और Leftward बिल करके किताब को एक आपके सामने रखते हुए, एक परिशर्चा का हम आयोजन करें, और हम लोगों ने डर्ते डर्ते दिलीप मंडे जी और P.J.S. सतेन जी से कहा कि आप भी आ जाईए, क्योंकि ये दोनों बहुत बढ़े नाम हैं, ये दोनों ही इस किताब के साथ बहुत जुड़े रहें, और दोनों ने ही हमारे आगरा को स्विकार किया, और दोनों ही आगए और समय से पहले ही आगए, ये बहुत अच्छी बात है, तो आप इनका स्वागत जरूर करें, तो आज आप लोग सब जानते हैं, कि मंडल आयोगी नहीं, बल्कि आरक्षन का जो पूरा मामला है, उसके उपर बहुत जबरदस्थ हमल हो रहा है, और ऐसा लिए कि इसके पहले हमला नहीं हुआ, हर तरह से जो लोगों का अधिकार था, और जो सीटे आरक्षित थी, उनको भरी नहीं गई, अधिकारों से लोगों को वंचित रखा गया, ये तमाम सरकारों ने किया है, और जो लोग सरकारों को चलाते हैं, उन्ह उन्हे हमेशा भरपूर कोशिश की कि कैसे इस आरक्षन को बिना बताए लोगों को समाप्त कर दिया जाए या बिलकुल ही निश्ट भावी बना दिया जाए, तो अकसर लोग सोचते हैं कि ऐसा क्यों, भै ये हमारा देश है, हमारा समाज है, हमारे समाज के ही लोग हैं, जि जिनको कुछ अधिकार मिल रहे हैं, तो आखिर इसके खिलाफ इतना बवाल क्यों मच रहा है, तो इसी के बारे में बताना जाहूं कि बागी चीजों के बारे में तो ही लोग बताएंगे, कि मैं सौभाग से, उस संसत की सतर से थी, जिसके सामने मंडल आयो की सिपारिशों क रखा गया था, जिनको हमने पारत किया था, और हम लोग, घर हम, कही हम लोग मैं से, ख्यासार से हम, ऐसे माहूल से निकल करके आये थे, कि इस तरह का, इस तरह की सोच या इस तरह की नफरत, मतलब हम, हो सकता हो कहीं छिपी हुई, लेकिन कम से कम सामने, नहीं हमने देखी तो जब वहां पर मंडल आयोग पर सिफारिशों पर बहस शुरू हुई, शायद वो सबसे लंबी बहस है, संसत के इतिहास में, क्योंकि करीब-करीब हर सदस बोलने के लिए खड़ा हुआ या खड़ी हुई, और सामने दिखाई दिया कि हम कैसे विभाजित समाज में रहते है, डॉक्टर अंबेकर ने कहा था कि ये राष्ट तो है ही नहीं, ये तो जातियों का एक जमाओडा है, और जब तक ये जातियों का जमाओडा रहेगा तब तक ये एक राष्ट बन ही नहीं सकता है, तो वो बहुत पश्च रूप से उस पार्लिमंट की अंदर दिखाई कि लोग किस हद तक अपनी जातियों के साथ जुड़े हुएं, बहुत सारी मज़दार बाते भी हुई, हमारे बगल में शरद यादर जी बैठते थे तो जब एक साब खड़े हुए बुलने, उन्हों का देखो ये पंदरा मिनिट बहुत अच्छी बाते करेंगे, दलितों है हुए पहर बाते है का रजदार जाया हुएं पहर हुए इसे तो कुछ हो गा ही हैibility के बात हुए Soul है जब आरक्षर से कुछ होगा ही नहीं तो फिर होने दीजे हमने वो नजारा भी देखा जब भारती जनता पार्टी के कुछ लोग खड़े हो के बोले कि अगर इसको पारेताब कर देंगे तो हम आत्मात्या कर लेंगे और लोगों ने खाँ कर ले ना कर लेगा और उसी पार्टी की उमा भारती जैसी जो थी वो नाच रही थी जब लीपी सिंग ने क्या मतलब इसकी घोश्णा की और वो लिपट गई मतलब लीपी सिंग से वैसे ही लिपती जैसे बाबरी मस्जद के ठेहने पर वो मुर्ली मनोर जोशी के साथ लिपती थी तो यह उनका अचले तरह आपको बताता और उनका की माद मेरा केहने का मतलब है कि सामने आया के जाती भावना या जाती दुर भावना हमारे डिये दे का इतना जवरतश्व फिस्टा है कि जब एक बार उस कि मैंने किसी से पूछा मतलब लादानी से कि अगर ये BMSP बन जाते हैं तो क्या बिगड़ेगा अरे कर दें लीजिए वही तो बंदर के लिए सब लोग बने चाहते हैं वही तो हम नहीं चाहते कि इस बने BMSP तो ही नहीं बनना चाहिए मतलब बहुत कुछ मैं समझती जो मैंने स्कूल, कॉलिज, उनिवर्सटी में नहीं सीखा था वो उस मंदल आयोग के बिवेज के दोराग हमको सीखने को मिला कि हमारा समाज कैसा है और हमारे समाज में किस तरह से ये जो जातिवादी भावना है, दुर भावना है वो बिल्कुल नीचे तक गई है तो खैर वो तो एक भहस थी, उसके बाद आप जानतें बहुत कुछ वह आपो उसम बताएंगे आज जो हो रहा है, कि अभी तक जो कुछ खुल के नहीं होता था जो आज सरकार बैठी है, वो बिल्कुल खुल करके कर रही है और उसने आरक्षन के उपर कई तरह से हमला किया है अभी और लोग भी आपको बताएंगे कि यहां तक कि ऐसी ऐसी चीजें चीजों के उन्होंने परिवर्तन किया कि लोग समझ भी न पाएं कि क्या होने वाला है जैसे कि कॉलेज या या युनिवर्सटी के आधार पर आरक्षन नहीं होगा, विभाग के आधार पर होगा आप लोग कहीं जा रहे हैं, वह भाग पर होगा, तो क्या फरक पड़ता है, आप लोग सब जानते हैं, क्या फरक पड़ता है, कि PHU में 60% आरक्षित सीथे, SCSD की खतम हो गई है, तो ये आज जो हमला है, Supreme Court ने अभी जो, बहुत से हमारे पासवान जी ने बहुत सा रहना की, क लेकिन जब हमने पढ़ा उसको तो Supreme Court ने कुछ भी नहीं किया था, उन्हीं घिजी पिटी बातों को कहा था, जो पहले भी कही जा चुकी है, और फिर से उस मामले को लटका के रखा, कि जब final hearing होगी, तब इस पर final फैसला होगा, और इसी बीच में, आपको मालुम है, कि एक बहुत जबर्दस्त हमला हुआ है, वो है, जो S.C.S.T. अत्याचार को रोकने के लिए कानों था, P.O.A. उसको भी इसी Supreme Court ने बिलकुल निश्प्रभावी बना दिया, और अगर हम देखें, तो इस पर हमको ज़्यादा आश्यरी भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि कौश ने खिलाफ लड़ाई लड़ी जारी थी, उनके पक्षमेनी अपने फैस्दे दिये हैं, तो इसी संदर्व में हम लोग ने आज ए मीटिंग की है और पता नहीं क्या होने वाला है, लेगिन हम लोग सब सुनके ही जाएंगे. तो मिधान में जिस समय कंस्टेंट असेमली बैठी थी, उस समय इंडियन नेशन को जिस तरह सभी जैसे कल परसोष है, पुर्णा मुकरजी जिस तरह से बोल रहे थे, और बाद मुस्कुवाज भागवत ने भी कहा कि जो आइडिया ओफ इंडिया है, ये लगभा पहांचा इस समध नहीं थे, आप देखेंगे कंस्टेंट असेमली की बेठी में बार बार एक शब्द आता है, जिस नेशन इन दम मेकिंग, भारत एक बंता वाराश्ट है, और सिर्फ इसलिए नहीं कि भारत के जिहास में अभी जो नक्षा है, ये नक्षा कभी नहीं था भारत का, अकभर के समय का भारत देख लीघे, अशोक की के समय का भारत देख लीजे, किसी भी समय में भारत क नक्षा ये नहीं था, पर इतने लोग इतने तरीके से लोग एक-केंद्रियर सथा क्भी एक-काकाद नहीं थे, तो बंता वाराश्ट इसलिए ह 중요 हिसा्टी में, भारत यहां के कुर्मी और महाराश के पुन भी अलग तरीके से बात कर सकते हैं तो इतना इतना बटा हुआ समाज है इसमें से तिर बटा हुआ नहीं है यह बहुत ग्रेड़ इनिकुलेटी है हर जाती दुस्री जाती से नफरत करती है मैं इसे बड़ा हुँ मैं इसे चोटा हुँ मैं लव अंति छत्रियं और इस वजय से पुर्म वंसी चत्रियं से उपड़ हुँ और यदिवंसी से मेरा उपर है और आप श्रिल्कास के अंदर भी उस तरह है के आप पटवारे देखेंगे तो इस देश में यह सारी असमानताइं दूर होनी चाहिए क्योंकि नेशन का उनका जो concept सामगों ने प्रेस्टन डेमोक्रासी को एड़ाट किया भारत जैसे देश में जहां पर बहुत ही primitive किस्मी के और बहुत ही आदिम किस्मी के विभाजन है तो एक तरह से बहुत नीला प्रनफदा भी जो दे रहे थे कि अपना definition दे रहे थे कि वो language और ये इन तमाम चीज़ों से nation बनता है तो आप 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 साब को पढ़िये तो thoughts on Pakistan में भी वो खह रहे हैं और concerned assembly के अपनी last debate में भी वो खह रहे हैं साथ speech में भी कि nation ये नहीं है कि एक जैसा language हो एक जैसी race हो या इसी geographical entity के अंदर लोग मौजूर है इसलिए nation बन जाएगा या common interest भी nation नहीं बनाता है वो और स्ट्रेनन से अपनी definition लेते हैं भावा साब और हमका अत्पर स्टूप पर करना है कि nation जो है वो एक spiritual feeling है मतलब कि आप अतीत में कुछ हम लोगों साथ किया है और आगे चलकर क कुछ साथ अच्छा करने वाले हैं मुझे तकलीफ हो रही हो तो वो तकलीफ आपकी भी तकलीफ हो आप equality और जो एक प्रॉब्लम यह है कि आप बाकी चीजों को कानून से ला उगरा सकते हैं लेकिन मेरा और आपके बीच में घाइचारा हो इसको आप यह shared feeling हो सकती है उसी स कि उसको लगे कि कुछ गलत हुआ है यह बहुत अच्छा नहीं हुआ है यह हर्याना में दलितों प्रत्याचार हो तो सिर्फ से खिलाप दलित प्रोटेश्ट ना करें बाकी लोग भी उनके साथ आएं यह shared joy and shared sorrow और shared dream इनके साथ nation बनता है तो इस वजह से जो construction बनाने वाले से उनके concept में था कि सबको साथ लेके चलना है इसलिए आप टेंगे article 54 आता है कि सारे लोग समान है लेकिन state को यह अधिकार है कि जो backward लोग है, classes है, बंचित समू है उनके लिए कुछ special provision किया जा सकता है तो 64 आता है उसमें भी है कि अगर adequately represented नहीं है तो backward classes of people है उनके लिए अ आता है जिसमें कि socially and educationally backward classes के लिए एक आयोग बनेगा और वो आयोग उनके उत्वान के उपायस उठाएगा, उसी से यह मंदल कमिशन निकला, article 340 से, तो 340 जैसा article या 54 जैसा article जो constitution के उनको frame कर रहे है तो लोग और इस पर आम रहे की, कोई बहुत खिलास debate नहीं कर रहे है कि ऐसा नहीं होना चाहिए, तो इस वज़े से यह सारा कुछ है, तो मंदल कमिशन मेरे लिए कुछ जातियों के deprivation को दूर करके उनके उत्थान का project नहीं है, यह nation making का, nation building का project है, आप इस देश में अगर सारे लोगों को यह लगे ही नहीं कि नेशन हमारा है, और nation making में, nation building मे हमारा भी हिस्सा है, तो यह कमजोर देश होगा, यह मजबूर देश बन नहीं सकता है जब तक कि समाज के चाहतर लोगों को यह न लगे कि यह देश हमारा है, तो मंदल कमिशन कुछ लोगों को नौकरी देने का project नहीं है, समाज में पीछे रह गया है लोगों को स्थान दे देने का यह project नहीं है, इवेन adequately representation देने का यह project नहीं है, अलाकि इसकी language में है, यह असल में इस nation को, nation बनाने का project है, क्योंकि shared past हमारे पास बहुत अच्छा नहीं है, historically हम लोगों ने साथ मिलकर बहुत अच्छी चीज नहीं किया, जो बावासाथ की definition है, nation की जो और श्रेनन क कोई परिवाशा है, shared past नहीं ने साथ मिलकर बहुत चांदार चीजें की है, यह हमारे अन्हों नहीं है, लवाज से फिर्फ टेर सो साल पहले, इस देश मिलर क्योंकि स्कूल नहीं थे, सावित्री बावाई पहला स्कूल पूने में कोगती है, और आप समझे कि OBC या पूलकास्ट की जो महिलाएं है, उनके पहली स्कूलिंग की विवस्ता अब जाके हो रही है, जिस्व में की पिरोप उस से करीक 200 साल पहले लगभग वहाँ पर इंडेस्ट्रील इविलिशन हो चुका होता है, तो हमारे past में बहुत गौरव करके हमने शांदार बहुत कुछ जीन किया है, यह हम लोगा क्लेम नहीं है, लेकिन आप पीछे की चीजों को बहुत बुरी तरह से याद करना भी न वो नेशन के खिलाफ है, अगर आप इतिहास को बहुत जादा याद करते हैं, कि मुसल्मान हमलावर आये, आरियों ने आकर हमला कर दिया, और प्रामनों न यह कर दिया, इसको आप असल में घूलना जो है और घ्रास का एक ऐसा पार्ट है, जिसके बिना नेशन नहीं बन करता है, और फ्रांस के लोगार यहीं याद करते रहें, कि यहां पर किस तरह से फ्रांस के एक हिस्ते को गुलाम बना गे और उसके बाद एक नेशन बना, या इतली का अगर नौच इतली यह याद करता रहें जची निदी और नहीं भूल सकते हैं, तो नेशन नहीं बना सकते हैं, तो इस चीजों से मेरा एक तहने का मतब सिर्थ इतना सा है, कि नेशन नेटिंग के प्रोजेक्ट में अगर सोशाइटी के कुछ पीछे रह गए, सबक प्रोजेक्स पुरू होता है और इसको लेकर एक सवर्ण गृणा दिल्ली की सड़कों पर नजर आती है और लोग आतना करने लगते हैं वसें जलाने लगते हैं तो यह इन लोगों को आखिर किस फ्रेम में डाला जाए या अभी अगर इजेपी की सरकार आरक्षन को एक तरसे पर इसका सुझसे बड़ा उनका टूल है कि एक कंपनी जो है जिस समय तक सरकारी कंपनी थी वहां पर रिजर्वेशन लागू था जिस दिन वहां पर सुझुकी का पार्टनर्सिप और उनका जो इस्टेक है वो 51% हो उस दिन से वहां रिज़का कमा ज़ए जुलाई महने त पर मुझे लगता है कि एर इंडिया पर प्रटाइज कर देंगे अब वहां 14,000 कंपनी है अगली जोन उप्ति होगी वहां पर रिजर्वेशन लागू नहीं होगा तो रिजर्वेशन लागू न करना हमेशा मंदल कमिश्र को गाली देते नहीं होने वाला है या ये भी नही मेरिट लिस्ट में बहुत सारे लोग जनरल मेरिट में सब्सक्राइब अब उनको यह कहा जाता है कि अगर आपको अच्छा काडर चाहिए अच्छी सर्विक चाहिए तो आप अपने को वहां पर आपकी मेरिट ऊपर होगी अब इसके चलिए आपने किया क्या इस बारी तू दस्वे नंबर पर भी कोई OBC का कंडेट या स्ट कंडेट चला जाता है तो वो खुद को जनरल क्लेम नहीं करके वो खुद को OBC या स्ट क्लेम करता है ताकि उसके सर्विस में वो अपनी कटेगरी का टॉपर के तौर पर चिन्नित हो अब इतनी बारीतियों में और उतने श पिडियाक बीडियुटर्फिस को लगाराई जाते हैं बारें वो खुद कि इस तमय आप मेडिकल में पहले एक पार्टमेंट्री ऐक पुद सिट् непार्टमेंटिक के वो खुद का टिर हो सकता है इस तकि रहाईल एमंचसा में चले जाए तो वहां पर पेट्रिक्स के लिभ सब्सक्राइब करता है तो पहले आप समझिए कि हो रहा है फिर उसके बाद उसका सब्सक्राइब करता है और आपके अंदर को खाकर देगा आपको बोलेगा भी किसे साथ परसंट के आसपा सी आट परसंट ओविसी सिट्स भरी है इसी समय को बोलना सुरू करेगा कि कुछ जाती ओने ज्यादा खा लिया है कुछ जाती आपने अभी पाकी सिटें भरी नहीं और दबंग जाती ने ज्यादा खा लिया इसके लिए आपको पास कोई डाटा नहीं है जैसे आप बोलते हैं कि पर दो ने लिया है तो ज्यादा खा लिया या दबं जाती है अभी आपको एक्स जाती की संख्या कितनी है यह कुछी तो नहीं है क्योंकि 1931 के बार कोई थैंसस तो उसने ज्यादा ले लिया इसका मतलब कि कितने ले लिया नहीं है तो हम काउंट करते नहीं है क्योंकि नौकरियों में किस जाती के कितने लोग है यह भी नहीं पता तो अब यह आपके अंदर के कॉंट्रेडिक्शन को वह अपने लिए इस तरह से इस्तिमाल कर ले रहे हैं तो यह दरसल आप अगर इस देश को देश बनाना चाहते है है तो आप अगराप करके अंहल Whew तो इस देश के बनाने के पूजेक्ट्त में आप इस देश के अधित्म लोगों को सामिल करने कोशिश करेंगे महिलाओं कोμα पिखड़े इलाके के लोगों को समाजी ग्रूप से पिखड़े लोगों को धर्म के अधार प्रजिन के साथ बंचना हुई उनको लेकर अगर आप एक टेश्ट बनाना चाहते तब तो मैं आपको देश्बक्त मान लो लेकिन आपका प्रोजेक्ट अगर यह है कि हिंदू अप इस तरह से अगर आप कंसेंट क्रिएट करेंगे वो सचिनार्म की तथा सुनागत्वान तरीके से अगर वो क्रेट करते हैं धर्म से मेरा कोई विरोध नहीं है लेकिन धर्म का इस्तेमाल जब जाती वर्जना को टिकाव बनाए रखने के लिए उसका जितना से इस्तेमाल है वहाँ पर मेरा से विरोध है तो ये एक कल्चनल हिजमेनी के तरह अगर तहट बीजेटी इस समय को अचीव करने पोशिश कर रही है ये प्रॉल्मेटिक है इसके खिलाब इस देश में जितनी शक्तियां है लोगपंद की शक्तियां है उनको इसलिए नहीं कठा करना होना है कि अरच्छन बचाना है उनको इसलिए कठा होना पड़े है इस देश को बचाना है ये नेशन का प्रॉजट है इस देश का मुंकी मजबूती की जैसा मैंने पर ले भी कहा कि अधित्तम तबकों की अधित्तम हिस्चेदारी इस देश के राजकाज में हो चलाने में हो तमाम इसके संसाधनों में हो इससे ये देश बनना है और अगर इससे बनना है तो बहुत जरूरी है कि स्विद्ट कास्ट के राइट्स की रक्षा हो जो पॉरिष्ट के राइट्स हो उनकी रक्षा हो जो कि शान जातिया है उनको उनके पसल की सही कीमत मिले जो महिलाओं की स्थि यह सवाल अगर हम एड्रेस नहीं करें, यह विल्कुल बड़ा सवाल है, यहां पर आप जेखेंगे तो वो टॉपर्स हैं, अभी इस ताल के जो 10, 4 टॉपर्स हैं, उसमें 3 लड़किया है, आपको फर्स दिविजन जाधा कर रही है, तो यह इस तरह के सवाल, जो जातियां प नॉलेज की प्रोसेस में उनका जुड़ा होगा होना इतना जलूरी है, वो जातियां क्यों इस देश में जैसे किस्वाल क्यों पूछा जाना चाहिए, जो सवाल इमने पूछा भी इंद्रा जैसिंग ने, कि शिडुल कास्ट के सवाल पर, प्रामन और बनिया जज ने फैस सकते हैं, कितने दुरुपियों होगे, आठ जार आठ सो क्या सपास बहेज अच्या है, यह सच है, और यह अगर इस देश में जो भी नीचे है, क्योंकि उनकी नहीं बन सकती, यह पॉस्बल नहीं है, इस देश में बहास आप भी कह रहे हैं, क्रांतियां क्यों नहीं हो इस इनकी पूरी एक थीसी से उनकी, तो यह अब जब कि हम इन सवालों को लेकर पहले से जागा जागों है, शिरुल कास, शिरुल ड्राइव, ओबी सी और महिलाओं के अंदर एक मिर्ल फ्लास का फॉर्मिशा ने पढ़े लिके लोगों का एक संख्या आ रही है, इनके अंदर आपसी कम्मुनिकेशन के नेट बूल्स भी बन रहा है, जो की सोचल मेडिया बगर के जरिये भी है, उसमें प्लस माइनस बहुत कुछ है, उसमें नेगेटिव बहुत कुछ होगा, तो इस समय की यूनिटी के कुछ अब्यक्टिव कंडिशन सामने है, बीजे पी को भी अग इसको चैलेंज करने की जरुता है, मंडल कमिशन को दुबारा पढ़े जाने की जरुता है, उसमें 40 सिफारिसे आप जेखेंगे इस किताब को तो आप पढ़ेंगे, इसमें सिर्फ 2 सिफारिसे लागू हुई है, 18 सिफारिसे अधी तक पढ़ी हुई है, जो कि आप लोग प टेस्ट के फर्म में आपको आँ तवर पर अच्छी चलाग्रेशी में आपको नहीं मीलेगी, यह कुपी है, इसको नपढ़ा जाये, इसकी रन्नी की है, आप इस समें भावा साब को नपढ़ें, इसकी कितनी बड़ी कोशिश है जिआ इस समें भारत सरकार का मंत्राले उसक पर उसको खरिदना पड़ेगा बावसाग न पढ़े जाए इसकी कोशिश है तुसी तरह बावसाग मुर्थी लगाई जाएगी आप उसमें जागे जालुक्ती दिखाएगे तो यह वही है यह ओस्परेशी मतलब इसको सड्यंत्र यूग में करता हूँ क्योंकि इतनी वड़ी आवादी को आप दवाकर रख नहीं सकते हैं बगार घर ओंत्रों के तो इस वड़ीद्र यूग में हम सारे लोग मौझूद हैं इसमें यह सिर्फ मैं नहीं मानता हूँ कि यह मंडल कमिश करने की मैं उमीद करता हूँ तो यह सारे लोग अगर इस सवाल को इस रूप में ले रहे हैं तो निश्चित रूप से यह भी एक समय है इस समय को पीछे कर देने की भी कुछ कर देने की हमारी कोई हमारी तरफ से कोई अर्चन नहीं है उस सुप्रीम कोड में जिसमें इसमें कोई जज नहीं है आजादी के बाद से साथ महिला जज बनी है इस सिर्फ दो जज है इस तरह सारे इंस्टियूशन पर इस तरह का इस इस तरह से अर्चन का विरोध है वह भाद्ट्य राष्ट का विरोध है जो आरचन विरोधी है उनको देश विरोधी के है सिंड़ा नहीं है उदेश के लोगों से बना है तो इस वज़ए से वंदल कमिशन को चहापा जाना में छाब्घास अफ्याशिक घढ़ना है ली अफ़रोट नींस को चहापा है इसके लिए वह बधाई के पात रहें वह सराहना में पात रहें कि उन्हों ने एक् tackle को उन्हें को बहुत सारे टूप लोगों तक चाने का कांद किया है। इसको लेकर एंच आपल पुंचेगा बहुत से समाच को चलाने वाले लोगों तक पुंचेगा मैं अपनी बाप तिर्फ इसी बधाई के साथ खत्म करता हूँ कि आपको नहीं यह आयोजन किया और मुझ जैसे वेक्टिको जो इसमें बहुत तीमित समझदारी रखता है उसको बूलने का मौका दिया है बहुत बहुत भूत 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 भूत